नमसकार दोस्तो मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं इलेक्टोनिस वर्मा तो दोस्तो आज हमारे पास यह टावर रिपेर होने के लिए और इसके अंदर जो 20-50 IEC वो ब्रीज में दोनों ही आइसी ब्रीज में है क्योंकि इसके अंदर दोनों बॉक्स जो है वो सेम है तो यहां पर देखे ट्रास्फरमर खराब निकला था तो ट्रास्फरमर के अंदर बोल्टेज मतलब आ रही थी लेकिन आउटपूट नहीं हो रही थी तो मैंने यहां पर इसको जो है चेंज करा तो मैंने टेस्टिंग के लिए यहां पर एक ट्रास्फरमर लगा लिया है जिसे कि हमें यह पता लग जाए कि सेट में क्या दिक्कत है क्योंकि नया लगाने से पहले हम सेट को फाइनल कर लेते हैं कि उसमें क्या प्रोब्लम है तो की बोड के अंदर भी हमारी प्रोब्लम आ चुकी है तो प्रोब्लम कॉम कैसे सोल्ब करेंगा विसके सोटिंग है सोटिंग कैसे पता लगेगी हमें तो सबसे पहले हम जो है यहां पर क्या करेंगे सबसे पहले देखे मैंने इनकी डाइबोड चेंज कर दिए क्योंकि जो है आई-सी के अंदर ही प्रोब्लम होती है तो देखे दोस्तों इस टावर को मेरे को बहुत देर हो गया रिपेर करते हुए तो ट्रास्फरम तो इसका खरापता हमने चेक कर लिया था फिर यहां पर जो इस बोड में सोटिंग आ रही थी मैंने आपको दिखाया थे कि सिड नहीं निगली फिर हमने यह आई-सी को निकाला तो हमारी सोटिंग चली गई तो यहां पर हमारी यह खराब हो गी थी इसके वज़े से हमारी सप्लाइए सोटिंग दिखा रही थी अब सोटिंग दिखाने के बाद अब इसमें क्या प्रोलम है कि एक पेर जो है इसका वह आपको दिखा देता हूं यह देखे यह वाला जो है यह स्पीकर पॉइंट है यह स्पीकर पॉइंट है यह ओडियो इन है यह पांच बोल्ट की जो है यह सप्लाइए और बाकी इसमें वाइरिंग कुछ ज्यादा नहीं है और एक बास्ट्रेबल बोड जो है देखिए आप से लगा इसकी जानकारी देने के लिए तो दोस्तों मैं इसकी यह वाली आईसी भी चेंज कर देता हूं तो सोटिंग निकालने के लिए मैंने पहले डाइबोड को उपन करा फिर एक-एक आईसी निकाली और सोटिंग हमारी इस तरीके से चली गई अब हम इसको क्या कर तो मल्टी मेटर से कोई भी सो नहीं कर रहा था आइसी की कौन सी सोटिंग है तो मैंने आइसी को फिर ये वाला आइसी चेंज करा हमारा सोटिंग चला गया अब इसके अंदर इन दों में से एक आइसी खराब है क्योंकि आवाज जो है हमारी किलियर नहीं आ रही थोड़ी किलियर नहीं किलिए दों में जो है हमारी किलिए रहाज को प्राइसी करते है रहाज पना आइसी तर खराइसी तर दों किलिए लाज़।